हेलो एवरीवन, मैं Kimi Rathore, आज की best recipe में आपका स्वागत है। आज की रेसिपी में हम आप लोगों के लिए लेके आए हैं व्रत में खाए जाने वाली आसान तरीके से बनी स्वादिष्ट साबूदाना खिचड़ी की रेसिपी। खिचड़ी बनाने से पहले साबूदाना को दो से तीन बार साफ पानी से अच्छे से धो लेंगे और आधा बाउल पानी डालकर दो घंटे के लिए भिगोकर रख देंगे। हमने साबूदाना को दो से तीन बार साफ पानी से अच्छे से धोकर दो घंटे के लिए पानी में भिगोकर रख दिया था। साबूदाना अच्छे से फूल गए हैं। साबूदाना खिचड़ी बनाने के लिए और हमने सामान ऐड किया है। छीलकर दो कटके हुए आलू, दो हरी मिर्च, पीनट और दो साबुत लाल मिर्च। हमने गैस ऑन कर दिया है और गैस पर कढ़ाई रख दी है। कढ़ाई में दो से तीन टीस्पून के लगभग देसी घी ऐड कर देंगे। घी को गर्म होने देंगे। घी गर्म हो गया है, एक टीस्पून जीरा ऐड कर देंगे। कट की हुई हरी मिर्च ऐड कर देंगे। चार से पाँच करी पत्ता ऐड कर देंगे। अब हम इसमें कट किए हुए आलू ऐड कर देंगे। दो से तीन मिनट तक लगातार चलाते हुए आलू को फ्राई कर लेंगे। हमें मीडियम आंच पर आलू को फ्राई करते हुए दो से तीन मिनट हो गए हैं। आलू थोड़े सिक गए हैं। अब हम इसमें पीनट ऐड कर देंगे। दो साबुत लाल मिर्च ऐड कर देंगे। गैस की आंच धीमी कर देंगे और आलू के साथ पीनट को भी फ्राई कर लेंगे और बीच बीच में चलाते रहेंगे। आलू अच्छे से पक गए हैं। अब हम इसमें हाफ टी स्पून सेंधा नमक ऐड कर देंगे। Vrat wali Sabudana Khichdi बनाने के लिए मसाले आप लोग अपने हिसाब से भी और अपनी पसंद के भी ऐड कर सकते हो। एक टीस्पून पिसी हुई चीनी ऐड कर देंगे। चीनी को भी अच्छे से मिला देंगे। अब हम इसमें भिगोए हुए साबूदाने ऐड कर देंगे। साबूदाना को भी अच्छे से मिला देंगे। दोस्तों, साबूदाना खिचड़ी तो आप लोगों ने बहुत तरीके से बनाकर खाई होगी, बट एक बार हमारी रेसिपी को भी जरूर ट्राई कीजिएगा और इस तरह से साबूदाना खिचड़ी बनाकर टेस्ट करिएगा, ये आप लोगों को भी बहुत पसंद आएगी। हमने धीमी आंच पर साबूदाना को दो मिनट तक पका लिया है। अब हम इसमें आधा नींबू का रस निचोड़ देंगे। कट की हुई थोड़ी धनिया पत्ती ऐड कर देंगे। इनको भी अच्छे से मिला देंगे। हमारी Vrat wali Sabudana Khichdi बन गई है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और खिचड़ी को प्लेट में ट्रांसफर कर लेंगे। हमारी साबूदाना खिचड़ी देखने में जितनी delicious लग रही है, खाने में भी उतनी टेस्टी लगेगी। दोस्तों, आप लोग इस तरह से साबूदाना खिचड़ी बनाकर ऐसे भी खा सकते हो और व्रत वाली कढ़ी बनाकर या छाछ के साथ भी खा सकते हो। दोस्तों, यदि आप लोगों को हमारी Vrat wali Sabudana Khichdi बनाने की रेसिपी पसंद आए तो आप लोग हमें कमेंट्स करके जरूर बताइएगा, ताकि हम आप लोगों के लिए रोज नई नई recipes लाते रहें। कल फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।